Hello students, class second, subject English reader, unit six, chapter number twelve. Chapter name क्या है अपना? मिस्टर नोबडी, श्रीमान कोई नहीं। नोबडी मीनिंग कोई नहीं। I know a funny little man, मैं एक मज़ेदार छोटे व्यक्ति को जानता हूँ। फनी यानी मज़ेदार। As quiet as a mouse, mouse meaning चूहा, उतना ही शांत जितना कि एक चूहा। यानी मैं एक मज़ेदार आदमी को जानता हूँ, उतना ही शांत है जितना कि चूहा। Who does the mischief, mischief क्या होता है? शरारत। That is done in everybody's house, यानी सभी, एवरीबडी यानी हर किसी के, हाउस यानी घर, हर किसी के घर में होने वाली शरारतों को वह करता है। कौन करता है? Mister nobody. There is no one ever sees his face, face यानी चेहरा, नेवर यानी कभी भी, यानी कभी भी किसी ने उसका चेहरा नहीं देखा। किसका चेहरा नहीं देखा? जो सभी के घर में मिसचीफ करता है, शरारतें करता है, मिस्टर नोबडी, उसका चेहरा किसी ने भी नहीं देखा। And yet we all agree, agree meaning सहमत होना, we meaning अब हम, ऑल यानी सभी, और अब हम सभी सहमत हैं that every plate we break was cracked. Every यानी प्रत्येक, प्लेट यानी कोई भी थाली या कोई गोल आकृति का जो बर्तन होता है, आपने अपने किचन में देखा होगा, वैसे ही वी ब्रेक, ब्रेक मीनिंग तोड़ना। और अब हम सब इस बात से सहमत है कि प्रत्येक प्लेट के टूटने का कारण कौन है? मिस्टर नोबडी, श्रीमान कोई नहीं। न्यू वर्ड क्वाइट मीनिंग शांत, मिसचीफ मीनिंग शरारत, एवरीबडी यानी हर कोई या प्रत्येक इंसान, एग्री सहमत, नोबडी यानी कोई नहीं। ठीक है, ये अपनी छोटी सी क्या थी, पोइम थी मिस्टर नोबडी के बारे में। चलिए अगेन एक बार इसको रिपीट कीजिए। I know a funny little man, मैं एक छोटे मज़ेदार व्यक्ति को जानता हूँ। As quiet as a mouse, उतना ही शांत जितना कि एक चूहा। Who does the mischief that is mischief that is done in everybody's house, वह सभी के घर में होने वाले शरारतों को करता है। कौन करता है? Mister nobody. There is no one ever sees his face, और कभी भी किसी ने भी उसका चेहरा नहीं देखा। And yet we all agree, और अब हम सभी इससे सहमत हैं, that every plate we break was cracked by mister nobody, कि प्रत्येक टूटने वाली प्लेट या थाली मिस्टर नोबडी के द्वारा तोड़ी जाती है। उन्हें कौन तोड़ता है? मिस्टर नोबडी यानी श्रीमान कोई नहीं। ठीक है, चलिए अब इसका बुक मैटर करते हैं अपने। Who is mister nobody? तो बताइए स्टूडेंट्स, मिस्टर नोबडी कौन है?
Mister Nobody is a small little man who is a mischief maker in every house. ठीक है, एक बार मैं आपको वीडियो में ऐसे ही क्वेश्चन एक्सप्लेन कर रही हूँ, बाद में आपको पीडीएफ में सेंड कर दिए जाएँगे। Has anyone ever seen him, क्या कभी किसी ने उसको देखा है? किसको? मिस्टर नोबडी को। तो अभी पोएम में अपनों ने क्या रीड किया था? नोबडी एवर सीन हिम, यानी कभी किसी ने उसको नहीं देखा, तो nobody seen him ever. Is there a Mister Nobody in your house, क्या आपके घर में भी कोई मिस्टर नोबडी है? तो स्टूडेंट्स, अगर आपके घर में भी ऐसे मिसचीफ होते हैं, प्लेट्स वगैरह टूटते हैं, तो आपके घर में भी होगा। अगर है तो आप इस पर राइट कर सकते हो, yes Mister Nobody in our house. Have you ever done something naughty, क्या आपने भी कभी कोई शरारत की है? I know you very well, of course आपने भी कभी ना कभी तो कोई ना कोई शरारत की होगी, ऑफकोर्स आप अब भी करते होगे। तो अगर आपने की है तो इसके आंसर में अपने लिखेंगे yes I have ever done something naughty. What did you do, आपने क्या किया, यानी आपने क्या शरारत की, क्या मिसचीफ किया, वो आपको यहाँ पे राइट करना है। What did you से, और उसके बाद आपने क्या कहा, जैसे कि आपसे कुछ टूट गया या आपने कुछ गलत किया तो फिर आपने मम्मा या पापा को अपने या फिर अपने एल्डर जो ब्रदर सिस्टर होते हैं उनको अपने क्या बोलते हैं, सॉरी फील करते हैं ना अपने। तो अगर आपने सॉरी बोला है तो आपको यहाँ पे लिखना है आई से sorry. Sometime you want to look and find things for ourself, tick those that you did T tell your friend. ठीक है, यानी कभी कभी हम क्या करते हैं, चीज़ों को खुद से ढूँढने की कोशिश करते हैं, करते हैं ना। कई बार अपने कुछ देखते हैं फिर अपने को ऐसे लगता है ये चीज़ ऐसे कैसे है, यानी आसमान में तारे कैसे होते हैं, जो क्लॉक है वो ऐसे क्यों चलती है। ठीक है, अगर आपने कभी किया है तो आपको ये करके देखना है। जैसे पिक्चर में ये एक गर्ल है, ये क्या कर रही है, I try to see why the clock ticked, यानी ये क्या देख रही है कि जो क्लॉक है यानी घड़ी है वो टिक टिक कैसे करती है। तो अगर आपने भी ये सब ढूँढने की कोशिश की है तो आप इस पर टिक लगा सकते हो। नेक्स्ट है I went out of the house at night to see the stars, यानी ये बॉय क्या कर रहा है, घर से बाहर गया है रात में तारों को देखने के लिए। तो अगर आप भी कभी नाइट में अपने घर से बाहर निकले हो स्टार्स देखने के लिए नाइट में, तो आप इस पर टिक लगा सकते हो। फिर है I climbed a tree to look into a nest, ये क्या है, गर्ल एक पेड़ पे चढ़ी हुई है, किसके लिए, नेस्ट को देखने के लिए। अगर आप भी कभी पेड़ पे चढ़े हो तो आप भी लिख सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, बाकी की वीडियो अपने नेक्स्ट, बाकी का चैप्टर अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.